ओके, तो हम लोगों ने कल IP Address को स्टार्ट किया हुआ था और IP Address के अंदर हमने कल क्लासेस के बारे में देखा था, नंबर ऑफ बिट्स कितने रिजर्व होते हैं क्लास ए के अंदर और क्लासेस में क्या रेंज है वो हमने डिस्कस किया था। और हमने डिस्कस किया था कि हमारे पास जो एरिया आईडी है वो क्या है। आज मैं आप लोगों को कुछ आईपी के अंदर कंटिन्यू करते हैं, जैसे कि सपोज मेरे पास जो क्लासेस है हमारे पास class A, class B and class C की अगर मैं बात करूं तो क्लास सी में क्लास ए के अंदर जो नेटवर्क बिट्स हैं, नेटवर्क बिट, तो इसमें आपके पास टोटल आठ बिट होती हैं, जिसमें से जो पहला जो बिट है यानी जो फर्स्ट ऑक्टेट है वो हमारा क्या है, यानी जो फर्स्ट ऑक्टेट का फर्स्ट ऑक्टेट का जो पहला बिट्स है वो फिक्स है हमारा, जो कि जीरो है। बाकी रिमेनिंग कितने बिट बचे हमारे पास, सेवन बिट्स। तो नेटवर्क में कितने बिट्स हमारे पास, सेवन। तो अगर मैं टू की पावर नंबर ऑफ सेवन करूं, टू की पावर नंबर ऑफ सेवन करूं, तो इसका मतलब one twenty six, one twenty six total networks बनेंगे हमारे क्लास ए के अंदर। एक नेटवर्क के अंदर आपके कितने सिस्टम आएंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। अभी हम number of networks bit count कर रहे हैं, कितने हमें मिलते हैं जो कि हम यूज कर सकते हैं, और उसके हिसाब से हमारे पास टोटल नेटवर्क कितने बनेंगे पर्टिकुलर क्लास में। तो क्लास ए के अंदर जो पहला जो बिट है जो कि जीरो, वो फिक्स है हमारा। रिमेनिंग बिट हमारी कितनी बची, सात, और टू की पावर अगर मैं सात करूंगा, इट विल टू की पावर सेवन का मतलब है वन ट्वेंटी सिक्स, नहीं सॉरी वन ट्वेंटी सिक्स नहीं रहेगा, वन ट्वेंटी एट होता है, गिव मी सेकेंड, वन ट्वेंटी एट होता है। टू की पावर टू की पावर वन, टू की पावर सेवन, ये वन ट्वेंटी एट होता है, one twenty eight. Total number of network निकलेंगे वन ट्वेंटी एट। अगर क्लास बी की बात करूं तो क्लास बी के अंदर पहला जो बिट है जीरो है, फिर दूसरा जो है सॉरी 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 पहला बिट हमारा वन है, दूसरा बिट हमारा जीरो है, बाकी रिमेनिंग कितने बिट हमारे पास, सोलह होती हैं। सोलह में से एक फर्स्ट वन बिट होती है। आ, एक सेकेंड देना मेरे को, एक सेकेंड देना मेरे को, हाँ गाइस, एक ठीक है। तो हमारे पास पहली जो बिट होती है यानी टोटल नंबर ऑफ बिट कितने हमारी नेटवर्क के लिए सोलह रिजर्व होती है। मैंने आपको बताया था कि स्टार्टिंग के जो दो ऑक्टेट है वो हमारे नेटवर्क के लिए फिक्स है, बट इनमें से भी दो बिट हमारे फिक्स बिट होते हैं जिसको हम यूज नहीं कर सकते। तो रिमेनिंग बची कितनी, चौदह। तो टू की पावर अगर हम फोर्टीन करते हैं तो नंबर ऑफ कितने हमारे पास नेटवर्क निकलेंगे, तो यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं।
टू की पावर टू की पावर फोर्टीन, तो हमारे पास सोलह हजार तीन सौ चौरासी नेटवर्क बनेंगे क्लास सी के अंदर। सोलह हजार तीन सौ चौरासी टोटल नेटवर्क्स। ठीक है, अभी हम थोड़ी देर में उसके बारे में बात करेंगे। देन इसके बाद होता है क्लास सी के अंदर, तो हमारा वन वन जीरो, तीन बिट फिक्स होते हैं, ट्वेंटी फोर में से तीन गए तो ट्वेंटी वन रिमेनिंग बिट हमारे बच गए नेटवर्क के लिए। तो टू की पावर ट्वेंटी वन करेंगे, so what I will we will get, we will get two की power twenty one, it mean one, uh, इतना two zero nine seven one five two, two zero nine seven one five two, two zero nine seven one five two total networks बनेंगे हमारे क्लास सी के अंदर। ये तो बात रही नेटवर्क की। तो अब हम बात करेंगे total number of host, total number of host in class, class A पर नेटवर्क। यानी टोटल जो हमारे पास नेटवर्क निकल रहे थे वो एक सौ अट्ठाईस नेटवर्क माने बन रहे थे, लेकिन एक नेटवर्क की अगर बात करूं क्लास ए की, तो उसमें कितने हमें होस्ट यानी कितने आईपी मिलते हैं, यूजेबल आईपी। तो फॉर्मूला होता है होस्ट की कैलकुलेशन के लिए टू की power number of host bit minus two. ये माइनस हम टू किस लिए करते हैं वो अभी हम थोड़ी देर में बात करेंगे। This is the formula for the host calculation पर नेटवर्क, टू की power number of host bit minus two. तो क्लास ए के अंदर आपको पता है जो पहला ऑक्टेट होता है वो नेटवर्क के लिए फिक्स होता है, बाकी के जो ट्वेंटी फोर बिट्स हैं वो हमारे नंबर ऑफ होस्ट बिट है। तो टोटल ट्वेंटी फोर बिट हमारे होस्ट के लिए है। तो फॉर्मूला है टू की पावर एच, टू की power number of host bit, तो आठ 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 यानी एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर बिट्स हमारे होस्ट के लिए है माइनस टू। तो टू को हम ट्वेंटी फोर टाइम मल्टीप्लाई करेंगे, we will get one crore sixty seven lakh seventy seven thousand two hundred sixteen, ये वैल्यू हमारी निकलेगी। इसमें से हम माइनस टू कर देते हैं तो one crore sixty seven lakh seventy seven thousand two hundred fourteen I Ps हमें मिलेंगे पर नेटवर्क क्लास ए के अंदर। अगर हम क्लास बी की बात करें तो क्लास बी के अंदर स्टार्टिंग में हमारे पास दो जो ऑक्टेट होते हैं वो नेटवर्क को रिप्रेजेंट करते हैं और लास्ट के जो 16 बिट्स हैं या दो ऑक्टेट जो हैं वो हमारे होस्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो 2 की पावर h माइनस टू, तो 2 की पावर h मतलब 2 की पावर 16 नंबर ऑफ बिट हमारे होस्ट के लिए हैं, माइनस टू। अब माइनस टू क्यों करेंगे देखेंगे भी थोड़ी देर में। तो ये होगा sixty five thousand five hundred thirty six minus two, sixty five thousand five hundred thirty four IPs मुझे पर नेटवर्क मिलेगा अगर मैं क्लास बी का नेटवर्क यूज करता हूं तो। इसी तरीके से अगर मैं क्लास सी की बात करूं तो क्लास सी के अंदर हमारे पास जो स्टार्टिंग के जो 24 बिट हैं वो नेटवर्क को रिप्रेजेंट करते हैं और लास्ट का जो 8 बिट है वो होस्ट को रिप्रेजेंट करता है। तो कैलकुलेशन 2 की पावर h माइनस टू, तो मतलब 2 की power number of host bit 8 है, minus two, two fifty six minus two means two fifty four हमें टू फिफ्टी फोर आईपीज हमें मिलेंगे पर नेटवर्क अगर हम क्लास सी का यूज करते हैं, ठीक है। और जब भी हम बात करें एक नेटवर्क की, क्लास सी से स्टार्ट करते हैं, तो जो हम आईपी की बात करते हैं किसी भी क्लास की, तो उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक डिवाइड किया गया है जिसको हम लोग बोलते हैं नेटवर्क आईडी, एक को बोलते हैं हम ब्रॉडकास्ट आईडी, ब्रॉडकास्ट आईडी, आईडी है, आईपी बोल भी सकते हैं इसको आप, नो प्रॉब्लम। और एक होता हमारा वैलिड आईपी। तो ध्यान रखना जो नेटवर्क आईडी है और ब्रॉडकास्ट आईडी है, this, these two IPs, mute कर लीजिएगा, this two IPs, these two IPs we can not, this two IPs we can not assign to device. Network में आप किसी भी डिवाइस को नेटवर्क आईडी और ब्रॉडकास्ट आईडी असाइन नहीं कर सकते। नेटवर्क आईडी क्या बताता है कि आपका एरिया आईडी क्या है, basically it's a area ID. Network ID tell you the area ID, like area ID जिसे बोलते हैं हम लोग, जिसको आइडेंटिफाई करेगा ये आपका जो पर्टिकुलर डिवाइस है वो किस नेटवर्क को बिलोंग करता है। This is tell by the network ID. Broadcast ID क्या होता है? ब्रॉडकास्ट आईडी काइंड ऑफ एक एड्रेस होता है, वो भी हम थोड़ी देर में बात करेंगे कि इसका क्या कॉन्सेप्ट होता है, क्या लॉजिक होता है। तो ये दो आईपी हम यूज नहीं कर सकते। तो अगर मैं बात करूं क्लास सी की, और वैलिड आईपी क्या होता है, ये वो आईपी होता है, this IP we can assign We can assign to device, to the device. किसी भी डिवाइस को अगर हम IP Address असाइन करना होता है वो वैलिड आईपी ही कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। कैलकुलेशन कैसे करते हैं वो थोड़ा सा देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम नेटवर्क आईडी कैसे निकालते हैं। क्लास सी की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। क्लास सी का कोई भी आईपी अगर हम लेते हैं तो हमारी जो स्टार्टिंग रेंज होती है विच इज 192, ठीक है। जैसे हमने आईपी लिखा 192, 168, 1.1, ये एक आईपी है, दिस इज एन आईपी, ये एक वैलिड आईपी है। बट मुझे नेटवर्क आईडी निकालना तो कैसे निकालेंगे, तो वी नो कि क्लास सी के अंदर पहला जो ऑक्टेट, जो स्टार्टिंग के तीन ऑक्टेट है वो नेटवर्क को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इन नेटवर्क के अंदर जो आपके नंबर्स हैं 192, 168 एंड 1, इसको हम एज इट इज उतार लेंगे। और जो होस्ट वाला पोर्शन है दिस वन, इसको हम लोग क्या कर लेंगे, जीरो कर देंगे। Then the when the host portion is zero, when the host portion is zero called network ID. हम इसको क्या बोलते हैं, नेटवर्क आईडी बोलते हैं। और अगर मैं बात करूं ब्रॉडकास्ट आईडी की, तो ये होगा आपका 192, 168, 1.255। If when the host portion, when the host portion is 255 called broadcast ID, इसको हम लोग ब्रॉडकास्ट आईडी बोलेंगे। और ये दोनों आईपी आप किसी की सिस्टम पे असाइन नहीं कर सकते। तो वैलिड आईपी कहां से कहां तक हुई आपकी, जो वैलिड आईपी हुई वो हुई आपकी 192, 168, 1.1 से लेके 192, 168, 1.254। This the range, it is the valid IP. This is the valid IP we can assign on the device. अब पहली चीज ध्यान रखो एक चीज कि अगर मैं किसी भी क्लास सी के, अगर मैं इस नेटवर्क को यूज करते हुए, if I being using this network, और इस नेटवर्क को यूज करते हुए मैं सिस्टम को डिवाइस अगर IP Address असाइन करूँ तो क्या होगा। तो अगर मेरा एक सिस्टम है, इसका आईपी है 192, 168, 1.1 और ये कंप्यूटर है, इसका आईपी है 192, 168, 1.99। तो मैं क्या बोलूंगा, अगर मैं इसकी बात करूं, this is the PC one, this is the PC two, तो पीसी वन जो है 192, 168, 1.0 नेटवर्क से बिलोंग करता है और पीसी टू भी 192, 168, 1.0 नेटवर्क से बिलोंग करता है।
This system are belong from 192.168.1 network. ठीक है, ये नेटवर्क क्या है, this is the network ID, this is also a network ID, and this is the identification of the device. 99 is the identification of this device, 1 is the identification of the this device. जैसे टेलीफोन नंबर और आपका एरिया कोड होता है, वही सेम चीज होती है। ठीक है, समझ में आ रहा है ना आलिम जी एंड बिन्नी जी?
Yes sir.
ठीक है, तो इसी तरीके से अगर हम क्लास बी की बात करें, क्लास बी की बात करूँ तो क्लास बी के अंदर हमें पता है कि जो स्टार्टिंग के जो दो ऑक्टेट हैं वो नेटवर्क को रिप्रेजेंट करते हैं, लास्ट के जो होस्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो अब है क्या चीज़, ध्यान से समझते हैं आ, कि अगर मैं क्लास बी का कोई IP Address लेता हूं तो we know कि हमारी जो रेंज होती है वो वन, वन, ट्वेंटी एट से लेके वन, नाइन्टी वन तक होती है। स्टार्टिंग का जो ऑक्टेट है, अगर इसमें ये वैल्यू है, इनमें से कोई एक वैल्यू है तो मतलब वो हम क्लास बी मानेंगे। तो क्लास बी का कोई IP Address लिख लेते हैं, तो one seventy two sixteen dot ninety nine dot one ninety nine. Suppose मैंने एक सिस्टम को ये आईपी दिया हुआ है, तो मुझे उस सिस्टम का नेटवर्क आईडी निकालना है, ब्रॉडकास्ट आईडी निकालना है। तो one seventy two sixteen dot zero dot zero ये हो जाएगी आपकी नेटवर्क आईडी, एंड one seventy two sixteen dot दो सौ पचपन दो सौ पचपन, क्योंकि मैंने कहा था होस्ट पोर्शन को 255 करना है, तो this is the host portion. अगर मैं बाइनरी की बात करूं तो ऑल, ये मेरे ऑल वंस होंगे, ये मेरे ऑल जीरो होंगे। ऑल वन को करोगे तभी तो 8 बिट को अगर वन करोगे तो टू फिफ्टी फाइव बन, बन जाएगा, क्योंकि इनकी प्लेस वैल्यू को जब आप प्लस करोगे will get two fifty five value. तो यहाँ पे क्लास बी की अगर मैं बात करूं तो क्लास बी के अंदर one seventy two sixteen dot two fifty ये मेरा क्या हो जाएगा, broadcast ID. And the valid IP कहां से कहां तक होगी, valid IP will be from one seventy two sixteen dot, जो पहला सिस्टम होगा उसको हम आईपी दे सकते हैं जीरो डॉट वन। ठीक है, अगले सिस्टम को आईपी देंगे हम, अच्छा रेंज कहां से, पहले रेंज दिखा देता हूं। जो रेंज होगी वो होगी one seventy two sixteen dot zero dot one से स्टार्ट होगा पहली आईपी, और जो लास्ट आईपी होगा which is one seventy two, sorry one seventy two sixteen dot two fifty five dot two fifty four. This is the last IP and this is the first IP. मतलब यही सही लेके यहां तक हम दे सकते हैं। असाइनमेंट कैसे होगा वो भी हम थोड़ी देर में बात करेंगे। इसी तरीके से क्लास सी, अगर मैं ए की बात करूं तो क्लास ए के अंदर कोई भी एक आईपी लिख लेते हैं ten dot one dot one dot one. तो नेटवर्क आईडी क्या होगी, ten dot zero dot zero dot zero and ten dot दो सौ पचपन दो सौ पचपन दो सौ पचपन, क्योंकि ये हमारे होस्ट बिट है। होस्ट बिट को अगर हम टू फिफ्टी फाइव कर देंगे तो ये नेटवर्क आईडी, ये ब्रॉडकास्ट आईडी हो जाएगा।
This is the network ID and the range is ten dot zero dot zero dot one to ten dot two fifty five dot two fifty five dot two fifty four. इससे एक माइनस होगा, वो मैंने जो होगा वो हमारी वैलिड आईपी होगी। तो this is the range of the valid IP from ten dot zero dot one to ten dot two fifty five five two fifty dot two fifty four. समझ में आ रहा है इतनी चीज, यस और नो? फिर आप आगे बढ़ते हैं।
Yes sir.
ठीक है विनी जी, आपको भी क्लियर है?
Yes sir.
Okay great great. चलिए, तो ये तो बात रही हमारी कि नेटवर्क आईडी और ब्रॉडकास्ट आईडी। तो मैं एक बार प्रूफ भी कर देता हूँ कि हम नेटवर्क आईडी को असाइन नहीं कर सकते। पढ़ रहे हो? तो नेटवर्क आईडी और ब्रॉडकास्ट आईडी को असाइन नहीं कर सकते। तो मैं एक बार अपने नेटवर्क प्रॉपर्टी पे चलता हूँ। किसी भी हमें यहाँ पे, अ, एनआईसी कार्ड पे राइट क्लिक कर लेते हैं, any of the interface, I set, इस पे चलते हैं, प्रॉपर्टी पे चलते हैं, और यहाँ पे आप देखेंगे आपके पास T C P I P V four लिखा हुआ है, इस पे प्रॉपर्टी पे जाएंगे, यूज फॉलोइंग IP Address. तो मैं क्लास सी का यूज करता हूँ, one ninety two one sixty eight dot ten dot, मैं यहाँ पे दे देता हूँ जीरो। ठीक है, जो नेटवर्क आईडी होगी ten dot one ninety two one ten dot zero ही होगा नेटवर्क आईडी। और अगर मैं यहाँ पे करता हूँ और मैं यहाँ पे ओके करता हूँ तो मुझे एरर दे रहा है। क्या बोल रहा है, ध्यान से समझो। The combination of the IP address and subnet mask is invalid. The in the host address portion the IP address are set zero, मतलब आपने इसको जीरो सेट किया है। Please enter the valid combination. तो ऑब्वियसली आप नहीं कर सकते। अगर मैं इसको 255 कर देता हूं तो मीन्स ये ऑल वन हो जाएगा, ऑल वन हो जाएगा और ब्रॉडकास्ट आईडी हो जाएगा ये हमारा। ओके करेंगे तो भी क्या बता रहा है, ध्यान से समझो, सेम वही चीज बता रहा है कि this is the combination is not a valid and, uh, in the host portion, the host address portion IP address are set 1, आपने 1 सेट किया, मतलब ऑल आपने 1 सेट किया है, तो this, this is invalid entry. तो ये भी आपका एक्सेप्ट नहीं होगा। आप ओके कर लीजिए, क्लोज कर लीजिए, नहीं करने देगा। हाँ, अगर इसके बीच का कोई रेंज ले लेंगे, आप 254 कर देंगे क्योंकि वो लास्ट आईपी है, वैलिड आईपी है, ओके करेंगे, इसने ले लिया। तो कीप इन माइंड, आप नेटवर्क आईडी ब्रॉडकास्ट आईडी को कभी नहीं दे सकते। अब हमारे को ये भी तो प्रूफ करना है कि हमारे जो सिस्टम्स हैं वो आपस में अगर वो सेम नेटवर्क में होंगे तो वो कम्युनिकेशन कर पाएंगे, नहीं होंगे तो नहीं करेंगे। ठीक है, उसको बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि कोई भी क्लास की जो IP Address हम असाइन, हाँ जी क्या बोल रहे हैं?
क्या सर दोनों में ब्रॉडकास्ट आईडी में क्या डिफरेंस है?
हाँ हाँ अभी वो अभी आता हूं मैं, डेफिनेटली डेफिनेटली नेटवर्क आईडी तो आपको ये बताता है कि आपका नेटवर्क आपका नेटवर्क क्या है, right?
मतलब नेटवर्क आईडी से इस आईडी से क्या?
Area ID basically, network ID क्या है, यानी आपका जो पर्टिकुलर सिस्टम है वो किस नेटवर्क को बिलोंग करता है, that is tell by the network ID, right? तो ब्रॉडकास्ट आईडी के बारे में अभी बताऊंगा, थोड़ी देर का वेट करना पड़ेगा आपको। Tell, I will tell you what is the broadcast ID, नहीं what is the use of the broadcast ID, definitely बताऊंगा, ठीक है।
नेटवर्क आईडी समझ में आ गया ना, नेटवर्क आईडी का क्या कॉन्सेप्ट है कि एक पर्टिकुलर सिस्टम किस नेटवर्क को बिलोंग करता है, ये आपकी नेटवर्क आईडी बताता है। पर द ब्रॉडकास्ट आईडी क्या होता है वो अभी हम थोड़ी देर के बाद डिस्कस करेंगे। पहले मैं आपको और चीजें थोड़ी डिटेल में समझा दूँ कि जो आईपी की असाइनमेंट है, ये जो सिस्टम पे हम IP Address असाइन करते हैं, हालांकि एक कंपनी में अगर 200 आईपी अगर असाइन करने हैं किसी नेटवर्क में तो वो डीएचसीपी के थ्रू ही होता है, लेकिन आपको एक राइट वे पता होना चाहिए कि अगर आपको मैनुअल आईपी अगर आपको पूछा जाए कि ये रेंज जो आपने बताया, जैसे कि क्लास बी की अगर मैं बात करूं, क्लास बी की बात करूं तो क्लास बी की अगर मैं बात करता हूं, चलो क्लास सी से स्टार्ट करते हैं। तो क्लास सी का कोई अगर नेटवर्क लिखते हैं, जैसे कि हम 192, 168, 1.0, तो we know very well this is the network portion, this is the network portion, this is the network portion. तो मेरा नेटवर्क आईडी क्या हो गया, this is my network ID, and ये मेरा नेटवर्क हो गया यहां से यहां तक। ये वाला हमारा होस्ट पोर्शन हो गया, ये हमारा नेटवर्क पोर्शन हो गया, और this is the host portion, we know very well, right. अब क्वेश्चन ये आता है कि अगर मैं किसी सिस्टम को अगर क्लास सी से IP Address उठाता हूं, इसी नेटवर्क का देना चाहता हूं, 192.168.1 नेटवर्क का देना चाहता हूं, तो मैं कैसे दूंगा? तो जो पहला सिस्टम होगा उसको आईपी दूंगा मैं 192.168.1, ये मेरा नेटवर्क हो गया। पहले सिस्टम को जो आईपी दूंगा 1 होगा, तो मतलब जो मेरा सिस्टम है वो 192.168.1 नेटवर्क से बिलोंग करता है and identification number is 1। ऐसी मैं जो सेकंड आईपी दूंगा which is 192.168.1.2, second IP system को। थर्ड सिस्टम को दूंगा 192.168.1.3, और ये चलता रहेगा, कहां तक जाएगा लास्ट 192.168.1.254, this is the last IP and this is the first IP. अब इसके बाद जो हमारा 192.168.1.255, ये हमारा क्या हो जाएगा, ब्रॉडकास्ट आईडी, आईपी कह लीजिए या आईडी कह लीजिए, आपकी मर्जी, आईपी भी बोल सकते हैं आप, इसको ब्रॉडकास्ट आईडी बोल लीजिए या ब्रॉडकास्ट आईपी बोल लीजिए, कोई गलत नहीं है। 192.168, स्टार्ट तो हमारा 1.0 से ही होगा, तो 0 जो होगा वो हमारा नेटवर्क आईडी हो जाएगा। तो this is, this can not be assign and this can not be assign, बाकी वैलिड आईपी। अब क्लॉक कैसे घूमेगा, जैसे ये दो पच, दो सौ पचपन हो जाएगा आपका, यहाँ पे 255 हो जाएगा, तो ये नेक्स्ट 256 तो हो नहीं सकता है ना, तो क्या होगा 192, 168, ये वाला जो वैल्यू है 255 वाला, ये हो जाएगा 0। वापस वो क्लॉक क्या होता है, क्लॉक जब होता है तो उसके बाद ये फिर वापस से 0 पे चला जाएगा, तो इसलिए हमने 0 ले लिया। तो अब जो है ये 0 हो जाएगा और ये वाली वैल्यू है इसमें एक प्लस हो जाएगा 2.0, तो ये मेरा क्या हो गया 192, 1.160.2 नेटवर्क, तो ये मेरा नेक्स्ट नेटवर्क है।
ये मेरा नेक्स्ट नेटवर्क निकल गया। समझ में आ रहा है ना, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू क्या हो गई, चेंज होगी। अब आपके देखिए ऊपर जो है 192.161 नेटवर्क है और ये आपका 192.162 नेटवर्क है, तो दोनों डिफरेंट हो गए ना। तो इसके बाद हमारा जो है अगला नेटवर्क शुरू हो जाएगा, तो दिस इज नेक्स्ट नेटवर्क। इसी तरीके से सेम सीक्वेंस इसका भी चलेगा, टू डॉट जो 192, 168, 2.1 पहली आईपी होगी, 192, 168, 2.2 सेकंड आईपी होगी। कहाँ तक जाएगा, 192, 168, 2.254, this is the last IP. And the broadcast ID क्या होगा, 192, 168, 2.255, this is my broadcast ID, this is the BID broadcast ID या आईपी व्हाटएवर से, व्हाट ब्रॉडकास्ट आईपी बोल लीजिए, आईडी बोल लीजिए, बीआईपी मतलब ब्रॉडकास्ट आईपी या फिर बीआईडी या फिर ब्रॉडकास्ट आईडी बोल लीजिए। इसके बाद फिर नेक्स्ट क्या हो जाएगा, 192, 168, 255, 0 हो जाएगा और ये वाला 3 हो जाएगा। फिर अगेन ये तीसरा नेटवर्क, ये नेक्स्ट नेटवर्क फिर आगे। समझ में आ रहा है ना, ऐसे क्लॉक चलता है। Got my point
पढ़ने के लिए बोला था ना तुझे?
everyone?
मैंने सात आठ तो हो गया बस पढ़ रहे हो हो गया पढ़ तो रही
Hello, सब लोग को आवाज आ रही है ना? समझ में आया कि क्या यहाँ पे कैसे हमारा ये हुआ है? ठीक है, इसी ओके नाउ अब हम क्लास बी की बात करते हैं। अब थोड़ा क्लास बी पे थोड़ा फोकस करना, ठीक है।
फिर खुद सोचो क्या होगा, फिर चेक करो आंसर में।
क्लास बी, क्लास बी का हम एक नेटवर्क लिख लेते हैं 172.16। अब बोलोगे अब सर आप 172.16 ही क्यों लिख रहे हो, उसके पीछे का भी रीजन है, अभी थोड़ी देर में बात करते हैं। कुछ ही और नंबर भी लिख सकते हैं क्लास बी का, हम लोग वैसे हम इसको यूज कर रहे हैं। 0.0 ये हमारा नेटवर्क आईडी हो गया। जो पहली वैलिड आईपी होगी which is 172.16.0.1, this is the first IP. और आपको पता है कि जो हमारे नंबर ऑफ नेटवर्क बिट कितने, 16, तो 2 की पावर 16 65,536 होगा। नेटवर्क आईडी ब्रॉडकास्ट आईडी को हम माइनस कर देंगे तो 65,534 आईपी हमें मिलेंगे पर नेटवर्क में। तो इसमें एक नेटवर्क में इतने आईपी हमें मिलते हैं। तो पहली आईपी क्या होगी, ये होगी। सेकंड आईपी क्या हो जाएगी, 0.2, 172.16.0.3, ऐसे चलता रहेगा ये। तो ये वाली जो वैल्यू है 172.16.0.255 तक जाएगा ना। अब ये ब्रॉडकास्ट आईडी मत बोल देना, क्योंकि ब्रॉडकास्ट आईडी तो इस नेटवर्क का एक ही होगा, 172.16.255 255। हम दो, दोनों पोर्शन आपके होस्ट के 255 255 होंगे तभी ब्रॉडकास्ट आईडी कहलाएगा। इसमें एक पोर्शन जीरो है, तो ये एक वैलिड आईपी है, this is the valid IP, क्योंकि जो रेंज है वो 65,534 है, आप समझ सकते हो कितनी, तो this is the valid IP. तो ये 255 तक जाएगा, उसके बाद यानी जो लास्ट आईपी, मतलब लास्ट नहीं बोलेंगे, 255 तक जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट सिस्टम को आईपी देंगे 172 सिक्सटीन डॉट दो सौ पचपन अगेन जीरो हो जाएगा और ये वन हो जाएगा, तो वन डॉट जीरो। अब ये नेटवर्क आईडी नहीं है, ये भी एक वैलिड आईपी है। दिखाऊं, अगर मैं इसी चीज को अगर अपने सिस्टम पे असाइन करूंगा तो हो जाएगा, क्लास बी का आईपी है। देखो उस पर दोबारा से देखना, अगर मैं यहाँ पे one seventy two sixteen dot one dot two fifty five करूं, जो हमने अभी ये वाला दिखाया था, one dot two zero dot sorry zero dot two fifty five sorry zero dot two fifty five, तो ये नेट, ये ब्रॉडकास्ट आईडी नहीं है। देखो अभी यहाँ पे ओके करूंगा तो एक्सेप्ट कर लेगा, तो एक्सेप्ट कर ले मतलब वैलिड आईपी है। और अगर मैं यहाँ पे इसको वन डॉट जीरो कर दूं तो ये भी एक नेटवर्क आईडी नहीं है, ये भी आपका एक वैलिड आईपी है। देखो ले लिया इसने, लेकिन यहां पे दोनों पे जीरो नहीं लेगा, ये नेटवर्क आईडी है, और दोनों पे दो सौ पचपन नहीं लेगा क्योंकि ये ब्रॉडकास्ट आईडी है, उस, उस, उस ब्लॉक की नेटवर्क आईडी ब्रॉडकास्ट आईडी को एक्सेप्ट नहीं करेगा। बाकी जितने भी होंगे सब वैलिड आईपी है। तो आप ही के सामने ये सारी चीजें। तो this is the, this is not a broadcast ID, this is not a network ID, this is the valid IP because it is come under this range, from this to this range, ये इस रेंज के बीच में, क्योंकि ये फर्स्ट है ये लास्ट है, तो फर्स्ट जो होता है वो नेटवर्क आईडी होती है, एकदम जो लास्ट होता है ब्रॉडकास्ट आईडी होती है, उसके बीच में सारी वैलिड आईपी होती है। होप सो सबको समझ में आ रहा होगा ये चीज, आ रही है ना? अब आ, आलिम जी एंड बिन्नी जी, आ रही है ना समझ में आपको ये चीज?
जी सर, जी सर एक क्वेश्चन है।
जी बोले।
जी क्वेश्चन समझ में आ रहा है सर, एक इशू है। जैसे 172.16 डॉट अगर हम थर्ड बीट पे चेंज करें और लास्ट में जीरो रहने तो क्या ये वैलिड आईपी मानी जाएगी सर इस रेंज में?
जैसे आप इसकी बात कर रहे हो ना, ये वाला, ये वाला बात कर रहे हो आप, ये वैलिड आईपी है, देखा तो था अभी हमने, क्योंकि ये तो इसी की रेंज की, क्योंकि आपकी रेंज का है one seventy two zero dot zero से लेके one seventy two sixteen dot दो सौ पचपन दो सौ पचपन है ना।
हाँ सेम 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 इस केस में अगर हम
लास्ट तो यही होगी ना एक तरीके से, ये लास्ट होगा, ये फर्स्ट होगा ना, इसके बीच की सारी वैलिड आईपी होंगी ना, तो ये तो इसी के रेंज के अंदर आएगा कि नहीं आएगा बताइए?
जी सर जी।
आया ना समझ में? आया नहीं आया पहले ये बताइए। ये जो रेंज है, है ना, हाँ, तो ये जो है ये वन डॉट जीरो ये वैलिड आईपी है।
हाँ आ गया सर।
Why it is called valid IP, वो भी मैं बताऊंगा अभी आपको, मैं उसके पीछे का भी एक कारण है कि आपका सिस्टम कैसे मान रहा है, ये एक नेटवर्क आईडी नहीं है। दिखाऊं आपको एक चीज, अभी आपको थोड़ी देर में इस चीज के बारे में पता लगेगा।
आपका यहाँ पे सबनेट मास्क का भी एक कॉन्सेप्ट होता है। आपका एक सिस्टम जो है वो कैसे समझता है कि जो मेरे को IP Address ऊपर दिया है, ये वाला जो अपने ऊपर जो 172.16.1.0 लिखा है, ये एक नेटवर्क आईडी नहीं है, ये एक आईपी है। ओके करूँगा, ले लिया इसने, लेकिन अभी देखना, अभी मना, इसी चीज को मना कर देगा अगर मैं यहाँ पे 255 कर दूँ। तो ये लॉजिक समझाऊँगा ना मैं भी कुछ देर के बाद, बाद में इसके पीछे। अब देखो 255 कर दिया ना मैंने यहाँ पे, अब यहाँ पे 1.0, अब ये नहीं लेगा। क्यों नहीं लेगा उसको मैं बताऊँगा। अभी तो पहले हम इसके डिफॉल्ट बिहेवियर समझेंगे, फिर हम इस पे भी आएँगे। अब ले लिया, तो आपका सिस्टम लॉजिक के ऊपर काम कर रहा है। जो लॉजिक है वो उसको बता रहा है कि ये एक नेटवर्क आईडी नहीं, वैलिड आईपी है। वो क्या कॉन्सेप्ट है वो समझेंगे। अभी तो हम सिर्फ समझ रहे हैं कि डिफॉल्ट वाला कॉन्सेप्ट क्या है, है ना, तब हम उस पे आएँगे एडवांस पे। तो ये एक वैलिड आईपी है क्योंकि दिस इज द रेंज. आपका ब्लॉक क्या है, 172.16.0.0, ये आपका ब्लॉक है पूरा का पूरा। अब ये जो ब्लॉक है इसका लास्ट आईपी तो ये होगा 255 255, तो ये हमारा ब्रॉडकास्ट आईडी हो गया, ये हमारा नेटवर्क आईडी हो गया, इसके बीच का ये रेंज है, ये तो वैलिड आईपी ही हुआ, ठीक है ना।
Dance
तो ये है। अच्छा, फिर ये जब आपका 1.0 चला जाएगा, फिर नेक्स्ट क्या होगा, 172.16.1.1, 172.16.1.2, कहाँ तक जाएगा,
Receipted
172.16.1.255। अगेन ये ब्रॉडकास्ट आईपी नहीं है, ये भी वैलिड आईपी ही है। तो उसके बाद ये हो जाएगा फिर आपका 172.16 डॉट फिर 2.0 हो जाएगा, क्योंकि ये 0 हो जाएगा, ये 2 हो जाएगा। ये करते करते ये जो वाला, ये वाला जो ऑक्टेट है, ये भी तो कभी ना कभी 172.16.255 जाके होगा ही, जाके घूम घाम के। फिर 255 के बाद फिर ये 255.1 होगा, फिर 172.16.255.2 होगा, 255.2, चलते चलते कहाँ तक जाएगा, 172.16.255.254। ये मेरी लास्ट वैलिड आईपी होगी। एंड 172.16.255.255, this is the broadcast ID. समझ में आया? ये सारी आपकी वैलिड आईपी है, ये हमारा ब्रॉडकास्ट आईडी हो गया। क्लियर हुआ?
जी सर।
आया बिनी जी, आपको भी क्लियर हुआ?
जी सर।
ठीक है, okay Okay.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
इसी तरीके से क्लास ए का भी हमारा सेम है। अगर हम क्लास ए की बात करें तो क्लास ए का अगर हम कोई नेटवर्क ले लेते हैं ten dot one dot one, ten dot zero dot zero dot zero dot zero, तो ये मेरी नेटवर्क आईडी होगी। ब्रॉडकास्ट आईडी क्या होगी, टेन डॉट दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, दो सौ पचपन, ये मेरी ब्रॉडकास्ट आईडी होगी। इसके बीच की सारी रेंज हमारी वैलिड आईपी होगी। तो पहली सिस्टम को आईपी क्या देंगे हम, ten dot zero dot zero dot one. Second system को आईपी देंगे ten dot zero dot zero dot two, कहाँ तक जाएगा, टेन डॉट जीरो डॉट जीरो डॉट दो सौ पचपन तक जाएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट सिस्टम को आईपी देंगे टेन डॉट जीरो डॉट यहाँ पे वन डॉट जीरो हो जाएगा, ten dot zero dot one dot zero, ये भी एक वैलिड आईपी ही है क्योंकि ब्रॉडकास्ट आईडी और नेटवर्क आईडी एक ही हो सकती है उस ब्लॉक में, बाकी सारी वैलिड आईपी होंगी। तो ये उसी की रेंज का है। तो this is also a IP ten dot zero dot one dot one, ten dot zero dot one dot two, चलता रहेगा ये। अगेन ये कहाँ तक जाएगा? आपकी जो राइट टू लेफ्ट इंक्रीमेंट होता है, पहले ये वाला ब्लॉक भरेगा 255, फिर ये वाला ब्लॉक भरेगा, फिर ये वाला भरेगा। जब का 10 डॉट ये वाला ब्लॉक 255 हो जाएगा और ये वाला भी ब्लॉक कभी घूम के 255 हो जाएगा, फिर इस वाले ऑक्टेट में चेंजेस आएगा, फिर 10 डॉट ये 1 डॉट जीरो डॉट जीरो, इस तरीके से चलेगा। समझ में आ रहा है ना? इस तरीके से चलेगा। फिर 10 डॉट 1 डॉट लास्ट में कभी तो कभी ये 255, 254 होगा, ये मेरी लास्ट आईपी हो जाएगी। और 10 डॉट, सॉरी लास्ट आईपी कैसे हो जाएगी अभी? ये वाला ऑक्टेट भी तो कभी ना कभी 255 घूमेगा, कभी ना कभी जाके 255, ये भी 255 और ये 254, ये मेरी लास्ट आईपी होगी उस ब्लॉक की। और 10 डॉट दो सौ पचपन, फिर 255, 255, ये मेरी ब्रॉडकास्ट आईडी होगी, क्योंकि इस नेटवर्क के अंदर
Independent system.
3 ऑक्टेट होस्ट के लिए हैं। 2 की पावर 24 माइनस टू मतलब एक करोड़ सड़सठ लाख सतहत्तर हजार दो सौ चौदह आईपी मिलते हैं। यू कैन सी, तो ये सारा रेंज इसी के अंदर आएगा ना।
Inter
क्लियर है इतनी चीज, यस और नो?
Yes sir, yes sir.
ठीक है,
In day life में हम ज़्यादातर क्लास सी की IP Address use करते हैं ना सर?
क्लास सी का करते हैं, बट आप ये नहीं बोलोगे कि ज़्यादा करते हैं, हम लोग कुछ भी कर सकते हैं। कभी आपको क्लास बी का भी मिल सकता है, क्लास ए का भी मिल सकता है, क्लास सी का भी मिल सकता है। ये कोई फिक्स नहीं है कि क्लास सी का ही मिलेगा, क्योंकि क्लास सी का लोग इसलिए यूज करते हैं क्योंकि वो इजी होती है। 192, 160 रटा हुआ है माइंड में, आपका माइंड उस चीज को आ, कह लीजिए कि एडॉप्ट कर लिया कि हाँ 192, 168 को यूज करना है। और आप कभी जब कहीं नई जगह पे जाएंगे, एक अच्छी कंपनी में जाएंगे, तो आपको 10 का नेटवर्क भी मिलेगा वहाँ पे, 172 का भी देखने को मिलेगा। ठीक है, मैंने देखा है कि जैसे बहुत से मेरे ऐसे क्लाइंट हैं या मेरे ऐसे दोस्त हैं जो कि किसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, तो उनकी आईपी स्कीम 172 की चलती है, किसी में 10 की चलती है। अभी अभी उसके बारे में बात करते हैं कि इसका क्या कॉन्सेप्ट है। ठीक है, इतनी चीज समझ में आई ना। मैंने अभी आपको आईपी एलोकेशन बताया कि आपको आईपी का लोकेशन कैसे करना है। हालांकि आप कभी भी मैनुअल IP Address तो करते नहीं हो, लेकिन करना पड़े तो कैसे होगा, लॉजिक क्या है उसके पीछे का, वो मैंने समझाने की कोशिश करी। क्लियर इतनी चीज? फिर आगे बढ़े, बढ़े आगे, बोलिए। हाँ जी, आ रही है ना सबको आवाज? पहले कंफर्म कीजिए तभी।
Yes sir, yes sir.
ओके, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आज दिक्कत आएगी नहीं आप लोगों को नेटवर्क का, क्योंकि आज मैं कहीं और बैठा हूँ इसलिए। अब हम बात कर रहे हैं, आईपी के जो हमारा IP Address है उसको फिलहाल दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक किया गया आपके Public IP और एक है हमारा private IP। What is the difference, इन दोनों में क्या डिफरेंस है उसके बारे में बात करते हैं। पहले हम पब्लिक, Public IP के बारे में बात करते हैं। This IP used on internet, और हम इसको वैन बोल सकते हैं because internet is a example of WAN, wide area network. तो जो आपका Public IP है वो हमारा इंटरनेट पे यूज होता है, सिर्फ अभी समझना है, बाकी आगे चल के डिटेल में डिस्कस करेंगे। दूसरा, Public IP
हाँ?
is chargeable, मतलब आपको पे करना पड़ता है, आपको free of cost Public IP नहीं मिलता। आपको पे किसको करना होता है? आईएसपी को आपको पे करना होता है, ठीक है। It is not a free of cost. अच्छा, रेंज की अगर बात करूँगा तो अभी थोड़ी देर के बाद में बात करेंगे, तो पहले Private IP के बारे में लिखवा देता हूँ। Private IP, this IP used in LAN network. जो आपके ऑफिसेज में आप जो डिवाइसेस कनेक्ट करते हो, कंप्यूटर वगैरह, जिसमें आपका एक डिपार्टमेंट नाम का कोई होता है ना, department, HR department, IT department, sales department, तो जो आपके जो डिपार्टमेंट में जो आप सिस्टम कनेक्ट करते हो उसको हम लोग लैन बोलते हैं, जो मैंने आपको बताया था। और उसके ऊपर जो आप IP Address असाइन करोगे वो Private IP असाइन करोगे, Public IP कभी आप असाइन नहीं करोगे। अच्छा सर, अगर मैंने अपने सिस्टम पे Public IP Address असाइन कर लिया तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा, वो सिस्टम आपको, वो सिस्टम उसको as a LAN local network की तरह ही ट्रीट करेगा। सपोज मैं अगर अपने सिस्टम पे चला जाऊँ और मैं यहाँ पे एक Public IP Address असाइन कर दूँ अपने सिस्टम पे, क्या होगा दिखा देता हूँ आपको मैं। Public IP किसे बोलता है, अभी रेंज बता दूँगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो मैं किसी क्लास ए का IP Address कर लेता हूँ, nineteen dot suppose twenty dot one dot one dot one, ये एक Public IP है गाइस। 20 वाला जो ब्लॉक है वो Public IP का ब्लॉक है। अभी मैं थोड़ी देर में बताऊँगा कि क्यों है ऐसा, रेंज है उसके अंदर आपकी रेंज रिजर्व रखी गई है, तो जो Public IP की रेंज में ये 20 का नेटवर्क आता है। तो अगर मैं ओके करूँगा, क्लास करूँगा, हो गया असाइन, कोई प्रॉब्लम नहीं आया। और अगर अपने कंप्यूटर में, अगर अपने कंपनी में अगर 20 का नेटवर्क मैं यूज़ करूँ, कर सकता हूँ? हाँ कर सकते हो, आपको कोई पकड़ने नहीं आएगा, बट कोई करेगा नहीं क्योंकि सबको पता है ये Public IP की ये रेंज है।
और इस आईपी को अगर आप अपने लोकल सिस्टम पर असाइन कर भी दोगे तो उसको वो लोकल एरिया नेटवर्क की तरह ही ट्रीट करेगा, Private IP की तरह ही ट्रीट करेगा, उसको Public IP की तरह ट्रीट करेगा ही नहीं। क्योंकि Public IP हम कभी भी सिस्टम पे डायरेक्टली असाइन नहीं करते। Public IP assign on the router, firewall, इन पे असाइन करते हैं। तो जब मैं भी अपने लर्निंग स्टेज पे था और मेरे को ये प्रॉब्लम आती थी, दिमाग में हमेशा ये बात चलती थी कि यार Private IP Public IP तो बता दिया टीचर ने, लेकिन अगर मैं Public IP को असाइन कर भी दूँ अपने सिस्टम पे तो क्या होगा? तो हमें आंसर मिलता था कुछ नहीं होगा, कर दो, मतलब नहीं करना है आपको, करना नहीं क्योंकि Public IP है। नहीं अगर हम सर कर दें, क्यों करोगे, नहीं करना होता है, बस हमें इतना ही पता था, हाँ सर ने बोल दिया नहीं होता तो नहीं कर सकते। लेकिन जब हम इंडस्ट्री के अंदर धीरे धीरे काम करते हैं, चीज़ें पढ़ते हैं, हम और अपने अंदर रिसर्च करते हैं ना, क्योंकि वो तो क्यूरियोसिटी जागती है कि अभी चीज़ें और सर्च करते हैं। तो मेरी एक आदत थी, शुरू से ही आदत है और अभी भी ये आदत है, जब भी मैं कोई चीज़ पढ़ता हूँ ना किसी भी टीचर से, तो उस पर तो मुझे ट्रस्ट रहता ही रहता है, बट मैं उसमें देखता हूँ कि मुझे कुछ और नया मिले। तो मैं जो भी टॉपिक पढ़ता हूँ ना, तो उस टॉपिक को मैं इंटरनेट पे और रिसर्च करता हूँ कि मुझे कुछ और नया मिले उसके अंदर। तो ऐसे करते करते मुझे आंसर मिला इस चीज का कि अगर हम Private IP और Public IP की बात कर रहे हैं तो वो एक कैटेगरी है जो कि आईना ने डिवाइड किया है कि ये रेंज पब्लिक की है, ये रेंज प्राइवेट की है। अभी मैं रेंज लिखवा दूंगा आपको। लेकिन अगर मैं अपने ऑफिस के नेटवर्क में, अगर मैं अपने ऑफिस के नेटवर्क में Public IP वाले रेंज की ही IP Address use कर लूं तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा। आपके सिस्टम कम्युनिकेट करेंगे और आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। वो सिस्टम के ऊपर जो Public IP Address assign कर रहे हो, उन आईपी को वो प्राइवेट की तरह ही ट्रीट करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। लेकिन हम नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? चलो मैं बता देता हूं कि सपोज आपने एक Public IP की रेंज ले ली, उस Public IP के रेंज को आपने अपने सिस्टम पे लगा दिया और आपने एक इंटरनेट कनेक्शन लिया जिस कंपनी से, उसने उसी Public IP की रेंज आपको दे दी, ये Public IP आपके, आपको मिला है, तो वो Public IP जो आपने असाइन किया अपने सिस्टम पे, और वही सिस्टम पे अगर आप अपने उसके इंटरनेट पे लगा दोगे, अपना अपने मतलब वैन उस Public IP के लिए यूज करोगे अपने राउटर पे, फायरवॉल पे, तो आपका जो सिस्टम है वो अपने लोकल इंफ्रा में ही काम करेगा, वो बाहर नहीं जा पाएगा। तो कहने का मतलब है कि आप कभी भी नेटवर्क में, जब भी हमारा लैन नेटवर्क होता है जहां पे हमारे डिपार्टमेंट कनेक्टेड सिस्टम जो कनेक्ट करते हैं, अपने ऑफिस का नेटवर्क जो तैयार करते हैं, उन सभी पे जो आईपी स्कीम हम यूज करेंगे विच इज ऑलवेज प्राइवेट, और Public IP आप यूज नहीं करोगे। लेकिन कर भी दिया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बट नहीं करना है, ठीक है। तो private IP use in the LAN network. Second point, it is free of cost.
It is free of cost, आपको कोई पैसा नहीं पे करना पड़ता, पर उसके लिए आपको पैसा पे करना होता है, क्योंकि Public IP आपको फ्री नहीं मिलता है। और जो भी IP Address Public IP आप खरीदते हो ना, वो आपके नाम पे रजिस्टर्ड हो जाता है और वो वर्ल्ड वाइड यूनिक होता है। बट द Private IP आपके यूनिक नहीं हो सकते। मैं जिस कंपनी में काम कर रहा हूं उस कंपनी में मान के चलो मैं ये नेटवर्क यूज कर रहा हूं प्राइवेट 192.168.1.0, ये प्राइवेट की रेंज है, बताऊंगा अभी थोड़ी देर में और। तो ये वाला ब्लॉक मैं अपने नेटवर्क में यूज कर रहा हूं, हो सकता है कि आप भी अपने कंपनी में यही नेटवर्क का ब्लॉक यूज कर रहे हो, 1.0 वाला ब्लॉक कर लो, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो ये आपके दो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर सेम हो सकता है, पर जो Public IP होता है वो कभी भी दो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर सेम नहीं हो सकता, हमेशा वर्ल्ड वाइड यूनिक होगा, क्योंकि Public IP आपके इंटरनेट कम्युनिकेशन के लिए होता है और इंटरनेट पे जो कम्युनिकेशन होता है उसके अंदर डिवाइस को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए हमारा IP Address का काम होता है। तो जो IP Address Public IP आपको कंपनी को मिला है वो IP Address world wide किसी दूसरे सिस्टम पे हो ही नहीं सकता। कितना परसेंट, थाउजेंड परसेंट ले लो, टू हंड्रेड परसेंट ले लो, इट इज अ शत प्रतिशत सत्य का बता रहा हूं कि ये IP Address आपको जो भी मिलता है Public IP वो कभी भी वर्ल्ड वाइड सेम नहीं हो सकता। ठीक है, अब अगर मैं रेंज की बात करूं तो Public IP की कोई रेंज नहीं लिखवाऊंगा, सिर्फ Private IP की लिखवाऊंगा, क्योंकि Private IP की रेंज जो है वो लिमिटेड है, तो बाकी जो बचे वो सारे पब्लिक हो गए। प्राइवेट, Private IP, तो मैं जो रेंज लिखवा रहा हूं Private IP की, तो क्लास ए से स्टार्ट करते हैं। क्लास ए के अंदर जो 10 वाला ब्लॉक है ना, 10.0.0.0 से लेके 10.255.255.255, ये जो 10 वाला ब्लॉक है सिर्फ 10, यही क्लास ए के अंदर Private IP के अंदर फिक्स है। बाकी क्या रेंज बचे हमारे, 1 से लेके 9, जो पहला ऑक्टेट है, 1 से लेके 9 और 11 से लेके 126, क्योंकि क्लास ए की रेंज 1 से 126 तक ही होती है वैलिड, जो हम यूज कर सकते हैं। 0 और 127 हम यूज नहीं कर सकते, कल ही बताया था मैंने। तो Private IP के अंदर सिर्फ 10 वाला ब्लॉक फिक्स है, तो बाकी क्या बचे 1 6 9 और 11 से 26, ये सारे Public IP की रेंज है। समझ में आ रहा है ना? तो ये हमारी रेंज होती है। ऐसे हम क्लास बी की बात करूं तो क्लास बी के अंदर जो फिक्स है, देखो ये चीजें इंटरव्यू में कई बार पूछ लेते हैं, Private IP की रेंज बता दो, क्लास बी की क्या होती है, ए की क्या होती है, सी की क्या होती है। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप पूछते ही पूछते हैं, लेकिन पूछ भी सकते हैं। आप अगर फ्रेशर लेवल पे जा रहे हो तो डेफिनेटली पूछेंगे, एक्सपर्ट लेवल पे जा रहे हो, एक्सपीरियंस लेवल है आपका, एल टू लेवल के जॉब के लिए जा रहे हो नेटवर्क में, no one ask you like इस तरह के क्वेश्चन बे, बेबुनियाद क्वेश्चंस होते हैं। लेकिन फ्रेशर्स के लिए ये क्वेश्चंस वैलिड होते हैं क्योंकि उनको ये रेंज याद नहीं होते हैं, तो इसीलिए पूछ लिया जाता है। ठीक है, क्लास बी की बात करूं तो 172 और 16.0.0.0 से लेके 172.31.255.255, ये जो रेंज है ये क्लास बी के लिए फिक्स है। तो अगर मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन और एक्सप्लेन अच्छे से करूँ, थोड़ा और अच्छे से समझाऊँ तो समझो, हमें तो इस तरह से पढ़ाया जाता था यार, क्लास बी की रेंज लिखवा दी, ऐसी क्लास सी की लिखवा दी। हमने बहुत स्ट्रगल किया है। बता रहा हूँ कि जब मैंने CCNA किया था ना, मेरे को तो नेटवर्क से इतना डर लगने लग गया था कि यार नेटवर्क इतना मुश्किल है। लेकिन मुश्किल होता कुछ नहीं है, बट ये कि समझाने वाला और समझने वाला दोनों के ऊपर आपकी कम्युनिकेशन मिलनी चाहिए। एक समझाने वाला कैसे समझा रहा है और समझने वाला कैसे समझ रहा है, ये दोनों के ऊपर काम होता है। मैं अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ बट आपके समझ में नहीं आ रहा है तो भी आपको दिक्कत आएगी। मैं समझा नहीं पा रहा हूँ फिर तो आप समझा ही नहीं, समझ ही नहीं सकते, तो भी प्रॉब्लम है। तो हम दोनों का अंडरस्टैंडिंग मिलना बहुत जरूरी है। तो that's why I am asking always कि आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है। बी ऑनेस्ट, जब भी आपको समझ में नहीं आता तो आप ईमानदारी से बोलें हाँ सर नहीं समझ में आ रहा, दोबारा मुझे थोड़ा सा समझाओ। मेरा काम ही यहाँ पे समझाने का है। एक एग्जाम्पल से नहीं, मैं दूसरे एग्जाम्पल से कोशिश करूँगा, फिर तीसरे एग्जाम्पल से कोशिश करूँगा। मेरे पास बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं, कहीं ना कहीं आपको समझ में आएगा ही आएगा। लेकिन मेरी कोशिश रहती है कि मैं जिस तरीके से समझा रहा हूँ कि आपको क्वेश्चन आपके मन में रहे ना, डाउट रहे ना। तो मैं, हमारे को तो यही सिखाया जाता है, क्लास बी के अंदर ये होता है, क्लास सी के अंदर 192, 168, 0.0 से 192, 168, 255.255। क्योंकि जो टीचर बता रहा है उसको इस चीज के बारे में अच्छे से पता है, तो सामने वाले को भी ऐसे ही आता होगा, वो भी यही समझ के आगे बढ़ जाता है। लेकिन मैंने ये चीजें फेस करी है, मेरे को ये रेंज तो लिखवा दिया कि ये रेंज होती है, लेकिन ये रेंज मुझे कभी समझ में नहीं आई थी उस टाइम पे जब मैं CCNA लेवल पे था कि चलो ये रेंज होती है क्लास बी के अंदर, लेकिन इसको मैं यूज कैसे करूंगा, how I use in my real production, वो मैं कभी समझ ही नहीं पाया था। हमें सिर्फ रेंज रटवा दिए जाते थे। तो मैं आपको थोड़ा सा और अच्छे से इसको एक्सप्लेन करता हूँ कि जो रेंज मैंने आपके सामने क्लास बी की रखी है ten dot sixty sixteen dot zero dot zero से लेके ten one seventy two thirty one dot, तो मतलब आपको पता है क्लास बी के अंदर स्टार्टिंग के दो ऑक्टेट नेटवर्क के लिए रिप्रेजेंट करते हैं, नो वेरी वेल।
This two octet are for the network, rest of the host portion. तो समझो 172.16.0.0 एक नेटवर्क हुआ, 172.17.0.0 एक नेटवर्क हुआ, 172.18.0.0, क्योंकि ये रेंज बढ़ती चली जाएगी ना, ये वाली रेंज आपकी कहां तक जाएगी, 172.31.0.0। आप समझे, ये एक सेपरेट नेटवर्क है, ये एक सेपरेट नेटवर्क है, यानी टोटल इतने नेटवर्क 16 से लेकर 31 तक ही हमारी प्राइवेट होती है। तो ये जो रेंज है 172.16.0.0, 172.16.0.0, ये तो नेटवर्क आईडी होगी। ब्रॉडकास्ट आईडी क्या होगी इस नेटवर्क की, और वैलिड आईपी कहां से कहां तक होगी, 0.1 पहली आईपी होगी, 172.16.0 dot, sorry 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 sorry, two fifty five dot two fifty four, ये मेरी लास्ट आईपी, ये मेरी फर्स्ट आईपी। तो this is the valid IP. तो ये एक नेटवर्क ऐसा हो गया। ऐसे दूसरा जो नेटवर्क था हमारा 172.17.0.0 कहां तक जाएगा, 172.17.255.255। ये मेरा, ये मेरा ब्रॉडकास्ट, ये मेरे लास्ट टाइप, ये मेरी, अ, क्या है मेरी, ये मेरी है, अ, नेटवर्क आईडी, ये है मेरी ब्रॉडकास्ट आईडी। वैलिड आईपी कहां से कहां तक होगी, अगेन वही 172.17.0.1 से लेके 172.17.255.254, ये मेरी लास्ट आईपी होगी। समझ में आ रहा है ना अब आपको, ये जो मैंने एक्सप्लेन किया इस रेंज को, कहां गया ये जो रेंज है, ये रेंज यहां ऐसे होगी, ठीक है ना। ये ब्लॉक आप यूज कर सकते हो 172.16, 172.17, 172, अ, 170.18 अप टू 172.31 तक यूज करते हो। अगर आपको कोई नेटवर्क, अगर मैं आपके सामने आईपी लिखूं 172.31 डॉट, सॉरी, 32.1.1, ये पब्लिक है प्राइवेट है, tell me is it private और पब्लिक, बोलिए। सॉरी क्या बताया आपने?
ये वाला पब्लिक।
पब्लिक है, public public public. Why? Because the range private is 172.16 to 172.31, तो ये तो 32 है ना। अगर यहां पे 31 से ऊपर है और 16 से नीचे है तो पब्लिक हो जाएगा। सिर्फ 172 को देख के मत चलना, ये दोनों ब्लॉक आपको देखना है। तो 172.16 से लेकर 172.31, ये 16 17 18 अप टू 31 तक जाएगा, प्राइवेट है। अगर 172 की 15 हो गया तो पब्लिक हो गया, 172.32 हो गया पब्लिक हो गया। समझ में आया? क्लियर है चीज?
Yes sir.
क्यों बता रहा हूं? बिकॉज जब आप एग्जाम देने जाओगे तो आपके सामने सपोज एक आईपी के आईपी लिख दिया 172.32.99.199, is it Private IP और Public IP? अरे ये तो प्राइवेट है, wrong answer. It is not private, is a public. Why? Because 172 32 32 जो है वो 31 से बड़ा है, 31 के बाद जो होगा वो पब्लिक में चला जाएगा, 16 से जितना पहले हो जाएगा वो सारा हमारा पब्लिक हो जाएगा। रेंज आपको पता होगा तभी आप आंसर कर पाओगे। तो रेंज तो मैंने बता दिया, लेकिन फिर भी आपके मन में कंफ्यूजिंग आ गई ना, क्यों? क्योंकि वो रेंज मैंने आपको एक्सप्लेन करके बताया, तो अब और ज्यादा क्लियर हो गया होगा। Got my point? Yes और नो? क्लियर है इतनी चीज? यस और नो?
Yes.
Yes sir.
ठीक है, अब एक और बता रहा हूं, उसका भी कंफ्यूजिंग रहेगा, वो भी क्लियर करूंगा, ध्यान से समझना।
Yes.
192 क्लास सी की बात कर रहा हूं, Private IP की रेंज, सारी रेंज मैं प्राइवेट की ही बता रहा हूं। 192, 168, 0.0 से लेके 192, 168, 255.255। अब हमारे को यही बताया गया था इस रेंज होती है। अरे यार 172, 16, 0.0 से लेके 31 तक था, उसके अंदर भी ये दो ऑक्टेट थे और क्लास सी के अंदर तीन ऑक्टेट होते हैं। आपके मन में भी कंफ्यूजन होगा, इसको मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूँ, इसका मतलब क्या है, मुझे कैसे पता लगे यहाँ पे कितने नेटवर्क निकलेंगे। तो अब ध्यान से समझो, मैंने बताया था क्लास सी के अंदर तीन नेटवर्क पोर्शन होता है, यानी ये आपको ये तीन ब्लॉक मिला हुआ है, तो ये वाला जो तीन ब्लॉक है, यानी ये, ये वाला ब्लॉक 192, 168 तो रहेगा ही रहेगा, ये वाला ब्लॉक 0 से लेके 255 तक जाएगा। समझ में आया? यहाँ पे क्योंकि तीन ब्लॉक होते हैं ना हमारे नेटवर्क के, तो 192 और 168 ये तो रहेगा ही रहेगा, लास्ट में ये जो 0 है ये फिर 1 होगा, फिर 2 होगा, फिर 3 होगा, अब 2 कहां तक जाएगा? 255 तक। समझ में आया? यस और नो?
Yes sir.
तो आपका नेटवर्क ऐसा निकलेगा 192, 168, 0.0, ये पहला नेटवर्क, 192, 168, सॉरी 1.0, ये दूसरा नेटवर्क, 192, 168, 2.0, जो मैंने आपको रेंज बताया 192, 168, 0.0 से दो सौ, 192, 168, 255, 255, मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं ओपन करके कि कैसे असाइनमेंट होगी।
Yes sir.
थर्ड 192, 168, 3.0 से लेकर 192, 168, 255.0, ये लास्ट नेटवर्क निकलेगा। इस नेटवर्क की ब्रॉडकास्ट आईडी क्या होगी बताओ जरा मुझे, इस नेटवर्क की ब्रॉडकास्ट आईडी बताओ क्या होगा, एनीवन, दोनों भी बता सकते हो, जो बता सकता है बताओ।
One nine two dot one six one nine Two
68 डॉट, बोलो बोलो, नहीं नहीं नहीं, इस नेटवर्क की ब्रॉडकास्ट आईडी दोबारा बताओ, कोशिश करो।
two two five five
नहीं अभी भी समझ में आया मेरे को, तो दोबारा बोलो।
255.1, नहीं
आहा आहा आहा, बोलो बोलो बोलो। बिनी जी आप बोलिए, आलिम भी आप भी बोल सकते हैं, मुझे नहीं पता आप लोगों से कौन बात बोल रहा है मेरे को।
two five five रहेगा सर।
नहीं नहीं पूरा बोलो, पूरा 255 तो रहेगा, पूरा बोलो। 192, 168 के बाद क्या आएगा? मैंने जिसको
Dot two five five.
Dot one,
dot two five five broadcast ID पूछ रहा हूं मैं। देखो पहले बताओ नेटवर्क आईडी कौन सा, नेटवर्क आईडी कहां तक है, नेटवर्क आईडी कहां तक है इस नेटवर्क की? ये नेटवर्क पोर्शन है, यस और नो? ये नेटवर्क पोर्शन है
Yes sir, yes sir.
या हाँ डॉट जीरो तक, ओके।
192.168.0.255, ये ब्रॉडकास्ट आईडी होगी। गॉट माय पॉइंट? आपको किसी भी क्लास की ब्रॉडकास्ट आईडी निकालने के लिए आपको उसका नेटवर्क पोर्शन पता होना चाहिए कहां तक है। We know very well this is a class C network and the class C network having 3 block of the network. Yes or no? This value I will write down as it is.
Yes
Rule बताया था कि लास्ट को हम लोग 255 कर देंगे, ब्रॉडकास्ट आईडी निकल गया। ये आपका नेटवर्क आईडी है, ठीक है। अगर मैं आपके सामने ये लिखता तो आप मुझे बता देते 192.163.255, बट इसका नहीं बता पाए क्योंकि आपने इसको जीरो मान लिया। ये भी एक वैल्यू ही है, ये नेटवर्क आईडी ही है। गॉट इट? यस और नो? समझ में आया?
Yes sir.
Yes yes.
कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ पे? समझ में आया?
नहीं नहीं सर,
ठीक है, चलो एक और मैं लिखता हूँ आपके सामने, मुझे बताना, ठीक है।
आगे आगे।
मैं क्लास बी का लिख रहा हूँ, 172.15.16.17। मुझे इसकी ब्रॉडकास्ट आईडी बताओ क्या होगी। अभी तो मैंने बता दिया क्लास बी, अगली बार मैं एक और आईपी लिखूंगा। अब आपकी प्रैक्टिस करवा रहा हूं मैं, ठीक है। अभी 4 से 5 6 एग्जाम्पल लूंगा,
Sir इसका one seventy two dot
मेरे को ब्रॉडकास्ट आईडी बताना है आपको, ठीक है। बताओ 172 डॉट
one seventy two dot fifteen
hmm hmm
dot two five five dot two five five.
Okay, network ID क्या होगी इसी नेटवर्क की? नेटवर्क आईडी क्या होगी इसी ब्लॉक की?
One nine one seventy two dot dot fifteen
hmm
sixteen dot, sir
dot zero dot Zero.
बस आपको क्या देखना है, रूल समझो। सबसे पहले अगर मैं आपके सामने कोई आईपी लिखता हूं तो पहले आप क्लास आइडेंटिफाई करोगे। जैसे ये क्लास आइडेंटिफाई हुआ बी का, मुझे पता है बी के अंदर पहला पोर्शन नेटवर्क का है, दो ऑक्टेट, मैं दोनों वैल्यू का एज इट इज उतार लूंगा। लास्ट वाले होस्ट पोर्शंस होते हैं, दोनों को 255 कर दूंगा, ब्रॉडकास्ट आईडी बन जाएगा। दोनों को जीरो जीरो कर दूंगा, नेटवर्क आईडी बन जाएगा। सिंपल सा रूल है, कोई फंडा है ही नहीं इसके अंदर। Got it? Got it? Yes और नो? प्रैक्टिस करते करते आ जाएगा, ठीक है। चलो एक और एग्जांपल लेते हैं। चलो एक और एग्जांपल लेता हूं, मैं लिख रहा हूं, ध्यान से बताना। Hundred dot one dot one hundred dot one five, मुझे ब्रॉडकास्ट आईडी बताओ क्या होगी। आराम से, जल्दीबाजी नहीं, दो मिनट पॉज लो क्योंकि अभी हाँ
Hundred dot hundred dot two five five dot two five five dot two five five.
ये ब्रॉडकास्ट आईडी होगी। नेटवर्क आईडी क्या होगी?
Yes, network ID hundred dot hundred dot zero dot zero dot zero sir.
बिल्कुल, क्योंकि क्लास ए का है, पहला ऑक्टेट नेटवर्क को रिप्रेजेंट करता है, बाकी को होस्ट करता है, तो ये नेटवर्क पोर्शन है, तो मैं इसको एज इट इज उतार लूंगा। बाकी होस्ट पोर्शन है तो बाकी को मैं जीरो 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 कर दूंगा, सॉरी ज्यादा जीरो हो गए। ये ब्रॉड नेटवर्क आईडी निकल गई और हंड्रेड करके दो सौ पचपन कर दूंगा, दो सौ पचपन कर दूंगा, दो सौ पचपन। गुड, कोई दिक्कत तो नहीं है समझने में?
No sir.
तो यहाँ पे हमारा आईपी का ये जो फंडा है ये होता है क्लियर, ठीक है। और मैं क्योंकि मैंने फ्राइडे को आप लोगों की क्लास नहीं लिया था और फ्राइडे को मिस हो गया था, इसलिए मैंने आज की क्लास ले ली है। और अभी मेरे को, अ, सवा नौ, साढ़े नौ बजे मेरी एक और क्लास है, तो मेरे को भी क्लास यहीं पे ओवर करना पड़ेगा ताकि आपका जो फ्राइडे का क्लास था मैंने कुछ कवर कर दिया, ताकि आपका आज का टाइम यूटिलाइज हो जाए, ठीक है। जो मेरे पास एक घंटा, जी जी पूछें पूछें पूछें
क्वेश्चन है अ, जैसे सर, जैसे क्वेश्चन है सर, जैसे अगर कोई हमसे कहता है कि अ, किसी कंपनी में हमारे पास पचास सिस्टम है
Okay
जी,
और हमें नेटवर्क में हमें आईपी असाइन करनी है और क्लास सी की, तो उस केस में कोई फार्मूला है सर?
हम्म मैं बताऊंगा बताऊंगा, सबनेटिंग पढ़ाऊंगा, सबनेटिंग पढ़ाऊंगा ना मैं आपको, वो भी आएगा आपका।
जैसे हमारे पास पचास सिस्टम है तो अच्छा अच्छा, सबनेटिंग।
हाँ सबनेटिंग पढ़ाऊंगा। अभी हम आईपी के बारे में पढ़ रहे हैं, आईपी के अंदर हमारा इतना, अ, जो था वो कवर हो गया है। अब मैं आपको नेक्स्ट क्लास में यानी नेक्स्ट फ्राइडे को हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे, अ, इसका सबनेट मास्क के बारे में क्या होता है। और सबनेट मास्क बेसिकली पाँच से सात आधे घंटे के आसपास का हमारा सबनेट मास्क खत्म हो जाएगा। उसके बाद फिर हम सबनेटिंग स्टार्ट करेंगे। तो जो आप क्वेश्चन पूछ रहे हो वो सबनेटिंग का पार्ट है। और सबनेटिंग करने के बाद फिर हम लोग सबनेटिंग का प्रैक्टिकल करेंगे, फिर आपका प्रैक्टिकल भी साथ साथ समझ में आता रहेगा, ठीक है,
okay sir.
ठीक है। चलो मैं वीडियो जो है आज एनी हाउ आज सबको मैं जो लास्ट दो रिकॉर्ड क्लास की जो वीडियो है वो मैं आपको भेज दूंगा आज, ठीक है।